Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, स्टूडेंट के तीन सबसे बड़े डाउट इस समय ये हैं कि नीट 21 का एग्जाम कब होगा, क्या ये सेकेंड मई को होगा या फिर डेट एक्सटेंड होगी। दूसरा बड़ा डाउट ये है कि syllabus रिड्यूस होगा या नहीं होगा, क्योंकि प्रेजेंट सिचुएशन के कारण तकरीबन स्टेट बोर्ड और सीबीएसई का syllabus रिड्यूस हुआ है। तीसरा डाउट यह है कि नीट 21 के क्वेश्चन पेपर का difficulty लेवल क्या रहेगा। तो इन सब का डाउट का रिप्लाई एनटीए डायरेक्टर श्री विनीत जोशी ने करियर 360 के साथ हुए इंटरव्यू में दिया है। उसके मेन मेन पॉइंट्स इस प्रकार से हैं जो मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। नीट 21 की exam date को लेकर उन्होंने कहा है कि इसकी exam date जल्द ही अनाउंस कर दी जाएगी। जेईई मेन के लिए उन्होंने कहा है कि जनवरी की बजाय ये फरवरी में होगी और इसकी भी exam date जल्द ही अनाउंस कर दी जाएगी। तो दोस्तों, इससे ये साफ हो जाता है कि नीट 21 का exam date सेकेंड मई 21 को ही होगा और एनटीए द्वारा इसकी जल्द ही घोषणा कर दी जाएगी। syllabus रिड्यूस को लेकर उन्होंने क्लियर कर दिया है कि जेई और नीट 21 के लिए कोई syllabus रिड्यूस नहीं होगा, syllabus सेम ही रहेगा। इसका मतलब यह है कि जो syllabus 2020 में था वही syllabus 21 के लिए रहेगा। अब बात करें नीट 21 के क्वेश्चन पेपर के difficulty लेवल की, तो इसके बारे में एनटीए डायरेक्टर ने पहले ही क्लियर कर दिया था कि पेपर का difficulty लेवल इजी रहेगा और 2019 और 2020 में इसका एग्जाम्पल आप देख ही चुके हैं। आप ये एनटीए के पेपर दे चुके हैं और जिसने नहीं दिया है वो 19 का और 20 का पेपर अवेलेबल है, तो वो पेपर देख सकते हैं कैसा था। ऐसा ही पेपर 21 में रहने की संभावना है। वीडियो के अंत में सारांश यही निकलता है कि नीट 21 की exam date सेकेंड मई 21 को ही होगी, syllabus सेम ही रहेगा और पेपर इजी आएगा। अभी समय कम है, अभी से तैयारी शुरू कर दें। बाकी और कोई इसके बारे में अपडेट मिलेगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।